आप इसे बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि पंकर जी क्या कारण है कि कुछ भी कर लो घर में वैसी बिर्यानी नहीं बन पाती है जैसे कि रेस्टराउंस में मिलती है लेकिन आपको किस बात का डर मैं हूँ ना आपकी हर प्रॉब्लम का सेल्यूशन लेकर हाजएर आज एक पनीर दम बिर्यानी बने की एमाजन कीजिए मसालों की भीनी भीनी सी खुश्बू सक्ट जूसी चंक्स ऑफ पनीर नजाकत से तह लगा कर पकाए जाएंगे यानि कि यह सिंफिनी ओफ फ्लेवर्स म्यूजिक है जी म्यूजिक हमारे टेस्ट बड़्स के लिए अब बिर्यानी तो पकाएंगे ही पकाएंगे लेकिन बिर्यानी के साथ-साथ वो सारे नुस्के वो सारे गुर जो एक बिर्यानी को पकाते वक्त दिमाग में रखने है ना वो भी आपको सब बताऊंगी नोट कर लिजेगा तो फिर शुरू करें तो पहले एक अच्छी बिर्यानी बनाने के लिए संग्जिये तो बिर्यानी के elements क्या-क्या है बिर्यानी कैसे बनती है तो बिर्यानी के elements में सबसे पहले तो आता है शावल इसे के बाद फिर आते हैं उसके मसाले थर्ड एलेमेंट होता है मीट्स या अगर आप वेजिटेरियन बीर्यानी बना रहे हैं तो लेजिटेबल्स या फिर जैसे आज हम बना रहे हैं पनीर बिर्यानी तो पनीर और चौथा element जो कि बहुत है important element है वो है उसका marinade अब rice जो आपके बिर्यानी का base है और ऐसे ही spices जो आपके बिर्यानी को देंगे वो flavors, इसे की साथ साथ खुश्भू, इसे की साथ साथ meats या vegetables या पनीर जैसे आज मैं इस्तमाल कर रही हूँ ये एक protein भी होते हैं ये marinade जो होता है अक्सर हम दही का इस्तमाल करते हैं ऐसे ही बहुत लोग नीमू का भी इस्तमाल करते हैं अब ये क्या करता है ये आपके meat, chicken, fish को breakdown करने में मदद करता है जिससे की वो अच्छे से पक जाए and of course एक flavor भी देता है अब अच्छी बिर्यानी बनानी है तो अच्छे ingredients चुनिए न और सबसे पहले शुरात कीजिए अच्छे चावल के साथ अब अच्छे चावल से मेरा क्या मतलब है अच्छे चावल से मेरा मतलब है पुराना बास्मती चावल और बास्मती चावल का इस्तमाल हम इसलिए करते हैं क्योंकि इसमें काफी खुश्बू होता है काफी flavor होता है एक हलकी सी मिठास भी होती है पुराना चावल ही क्यों? पुराना चावल इसलिए क्योंकि पुराना चावल जो है न वो फूलता है फैलता है और चिपचिपा बिलकुल नहीं बनता है and compared to this जो नया चावल होता है वो चिप चिपाता भी है, फूलता भी नहीं है, लेकिन भाई ये तो बताइए, कि ये नया चावल और पुराने चावल की पहचान कैसे की जाए, तो यहीं नोट कर लीजे, आप अपना tip of the day, जो ये कहता है, कि अगर आप चावल को लेकर अपने दातों के बीच में चपाएं बढ़िया बासमती चावल लीजिए, जैसे कि मैंने लिया है, दो काप चावल, अब इस चावल को आप कम से कम दो तीन बार पानी से तो अच्छे से भो लीजिए, and when the water starts running clear, हम इस चावल को भिगो करके रगदे के तक रीविन आदे गंटे के लिए, और तब तक क्या उस अनियम को फ्राइ करके निकाल लेंगे, अब तेल मीडियम होट हो चुका है, तो इस तेल में डाल देते हैं हम ये अनियम, धीमी आज पे ये काव हम को करना है, अब चावल भी भिको दिया, प्यास भी तलने के लिए चड़ा दिया, तीसरा स्टेप क्या होगा, तीसरा स तेकिंग बाउट हाफ अ कप ओफ दही, ये ताजा बढ़िया दही है, और इसमें अब आड करूँगी मैं कुछ मसाले, जैसे कि ये दो टेबल स्पून अद्रक लेसन का पेस्ट, इसे के साथ साथ ये थोड़ा सा चिली पावडर, और स्वात के अनुसार नमक, बहुत तो चमच गरम मसाला और इनको अच्छा सर मिक्स कर लोंगी, तो तीसरा एलेमेंट यानि हमारा मारिनेट भी रेडी हो गया है, हाँ, एक चीज़ अब इसमें और डालनी है और वो है स्लिक ग्रीन चिली, यानि कि दो तीन हरी मिर्च में ले लेती हूँ, और उनको काट करके एक फ्रेश फ्लेवर के लिए ना मैंने हरी मिर्च तो डाली ही डाली है, लेकिन इसके साथ ये थोड़ी सी मिन्ट लीज भी मैं इसमें चॉप करके आड कर दे दिया हूँ, पहले ये जो पनीर है मेरे पास, इस पनीर को क्यूब्स में कट करके रख लेंगे, ना मैं इसे ए और बहुत हलके हाथ से इने टॉस करके आप मैरेनेट करने कले रख दीजे, तकरीबन आदे से पौने घंटे कले तो कम से कम, अगर जादा समय हो, तो बहुत अची बात है, दो से चार घंटे का समय भी दे सकते हैं, और इन दाट केस, पूट इन दर रेफ्रिजरेटर, पनी को भी मारिनेट कर दिया, नाओ लेट्स कीप दिससाइड, एजाइट हो, अट लिस्ट हाफ एनार, अब आप नोटिस करेंगे, अनियन काफी श्रिंक हो गया है, और धीमी धीमी आज पर यह हलका सा गोल्डन होना भी शुरू हो चुका है, अब बार ही आएगी हमारे अगले एलेमेंट की, जो है हमारे ये मसाले, once again मैं हमेशा सबसे यही कहती हूँ, कि हमेशा अच्छी क्वालिटी के इंग्रेडियन्स इस्तमाल कीजिए, तभी तो एक अच्छी दिश बनेगी ना, जैसे कि आपके whole spices, अब इनका काम क्या है, इनका काम है, जो चावल हम पकाएंग देना, उन चावलों को एक अच्छा सा फ्लीवर देना, अब क्या करते, पहले यहाँ पर पानी उबालने के लिए चड़ा देते हैं, जिसमें हम अपना चावल पकाएंगे, अब देखिए, धीमी धीमी आच पर पकते पकते हमारे अनियन्स भी कितने खुबसूरत golden brown हो चु से एक टिशू पेपर पर हम निकाल लेते हैं, so that these dry out and become crisp, पानी देख लिया जाए, पानी के बारे में तो मैंने आपको बताया नीना, कि कितना पानी आपको उबालने के लिए चड़ाना है, तो जितना आपने चावल लिया है, कम से कम उसका चार गुना पानी आपको चड़ पहले नमक नहीं आड करते हैं, for the simple reason, ऐसा करने से पानी को उबलने में ज्यादा समय लगता है, तो कितना नमक, this is also very important to understand, अगर मैंने 2 cup चावल लिया है, तो मैं 4 चमच इसमें नमक आड करूँगी, यानि कि आपका जो पानी है ना, वो over salty होना चाहिए, आप नमक आड करने के बाद एक बार उसे टेस्ट करके जबूर चेक कीजिएगा, so let's check the rice water, नमक इसमें तीखा लगना चाहिए, perfect, अब इसमें आड करेंगे हम अपने spices, जिसमें मैं आड करने जा रही हूं, दो तेज पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी का, दो मोटी इलाइची जिने मैं खोल के आड कर लूँगी, 5-6 हरी इलाइची, 1 जावित्री, और किवल 2 यातीन लॉंग, अब यह है एक star anise या जिसे चक्री फूल भी कहते हैं, बिर्यानी में एक बहुत अच्छा सा सोंधा सा फ्लेवर देता है, काफी बार ऐसा होता है कि जब हम बिर्यानी बनाते हैं तो उसम इमिट्स लेट करके पानी में आड करतेंगे, पानी में बढ़िया सी मसालों की खुश्बू आने लग गई है, तीन से चार मिनिट के लिए आपको पानी को इनी spices के साथ पका लेना है, और तब आड करेंगे हम इसमें चावल, अब चावल को हमने भिगो करके रखा हुआ है ठीके ना, लेकिन ध्यान इस बात का आपको देना है कि ये जो भीगा हुआ चावल है, इसका सारा पानी आपको डिसकार्ड कर देना है, पानी बिल्कुल नहीं आड करना, किस कारण से, सोचे, ये पानी क्या करेगा, एक, तो हमारा जो यहाँ पानी उबल रहा है, उसके टे कि वो चेंज करतेगा, now time to add this rice to the water, तो ये क्या हुई, ये हुई आपकी next tip of the day, जो ये कहती है कि बिर्यानी के पानी में चावल को हमेशा आप छान करके आड करेंगे, उसमें soaking water बिल्कुल नहीं आड करेंगे, अब जब तक ये चावल पके करना, तब तक हमें एक काम और फ करके रखा हुआ है, इस पनीर को भी lightly cook करके रख लेंगे, तो उसके लिए चड़ाते हैं एक पैन, पैन भी मैं वही ले रही हूँ जिसमें मैंने onions को fry किया था, ताकि oil भी वही इस्तमाल करूं, तो fried onion का flavor जो है वह पनीर में अच्छे से आजाए, अभी onion वाला तेल मैं ले इसी के साथ, तीन से चार हरी इलाइचिस देने में खोड लूँगी, आधा फूल जावितरी का, एक टुकड़ा दालचीनी का, और एक star anise याने के चकरी फूल, अब ये जो marinated पनीर के pieces हैं, इनको हम इस oil में add कर देंगे, बहुत carefully, एक दरफ पनीर पक रहा है और यहाँ च जो ये कहती है कि चावल को हमें केवल 75% कोग करना है, जी हाँ, फुली कोग इसे बिलकुल नहीं करेंगे, केवल 75% तक, जैसे की अब ये almost हो चुका है, ये देखिए, जब इसे प्रेस करूँगी ना, इसके बीच में एक ये white line सी मुझे दिखनी चाहिए, ये हो गया, अब गयास को कर देते हैं, हम बार, अब इस चावल को immediately हम ड्रेन आउट कर लेंगे, एक छनी के साथ, ताकि इसका जो cooking process है न, वो रुख जाए, अब इस चावल में इतनी inherent heat है, कि उस heat में ये चावल आगे पकता रहेगा, अब देखिए, पनीर भी यहाँ पर almost done हो चुका है, प जो यह कहती है, पनीर को ऐसे ऐसे नहीं बिल्कुल चलाएंगे, आप अपने spatula को पनीर के नीचे पुष कीजे, और धीर इसे इसे turn कर दीजे, ताकि आपका जो पनीर है वो बिल्कुल टूटे नहीं, अब गैस को मैंने कर दिया है बंद, अब आड करूंगी इसमें मैं अप जावित्री और इलाईची का पाउडर, यह पकाते वक्त नहीं आड करेंगे, यह हमेशा एंड में आड करेंगे, वो इसलिए क्योंकि यह इतने delicate flavors होते हैं ना कि हाई हीट पेन की खुषभू ओड़ जाती है, तो यह मैंने आड कर दिया, आथा चोटा चमच, जावित्री और इलाईची का पाउडर, और इसी के साथ आड करूँगी, एक चोटा चमच, केवडा जल और एक चोटा चमच, गुलाब जल, अब बारी आती है, बिर्यानी की लेरिंग शुरू करने की, तो इस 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 इंपोर्टन पार्ट आप आप दी इंटायर प्रोसेस, क्योंक इस चावल पर बिछाएंगे हम अपनी पनीर की लेर, जब अच्छी सी एक लेर आपने पनीर की इस पर बिछा दी ना, तो आपके पास यह जोल रह जाएगा, जोल यानी की ग्रेवी, इस ग्रेवी को अभी नहीं पोर करेंगे, इस ग्रेवी को हम पोर करेंगे, बाकी का सार भी थोड़ा से इसके उपर लगाएंगे अब ये बाकी का जो चावल है ये इसके उपर हम स्प्रेड कर देते हैं once again in a single layer ठीक है कभी भी चावल को आप इसके उपर एकदम से पलट मत दीजे हल की सी एक लेयर में इसके उपर बिछा दीजे हैं once again इसपे आड करेंगे ये मिन्क लीव्स फिर से एक लेयर फ्राइड अनियन्स की अब ये थोड़ा सा केसर ना मैंने गुन-गुने दूद में बिगो करके रखा हुआ है तो ये जो जो जोल मेरे पास है ना यहाँ पर इस जोल में में ये केसर वाला मिल्क आड कर दूंगी औ और इसको दो या तीन मिनिट के लिए हम और पका लेंगे अब इसी में एक क्वाटर कॉप मिल्क में और आड कर दूंगी और इसी के साथ साथ में पास एक बहुत खास एंग्रेडियंट है वो भी आड करोंगी और ये है मीठा इत्र ये क्या है ये क्या है ये केवड़े का इत्रे है जो खाने में इस्तमाल किया जाता है अगर आपके पासे मीठा इत्रे ना होना तो आप एक टी स्पून केवडा वाटर इसमें और अट कर सकते हैं तो जिस्ट टू ड्रॉप्स अफ मीठा इत्रे विल गो इन बस बाट सेट जादा मत अट कर दीजेगा नहीं तो काफ अब यह जो चावल का पानी हमने यहाँ पर बजा करके रखा हुआ है तो अबॉट हाफ अ कप ओफ राइस वाटर हम इसमें आड कर देंगे एंड नाव बिफोर आई सील इट मैं इसको देशी घी से डॉट कर दूँगी चार टेबल स्पून देशी घी चार अलग अलग पास पे अब मैंने यहाँ पर आटा अल्रेडी गूंद करके रख लिया है तो पहले इसे में रोल आउट कर लूँगी एक लंबी पाइप के जैसे और जो मेरा धक्कन है ना उस धक्कन को अच्छे से में सील करने के लिए पहले प्रिपेर कर लूँगी देखिये पुल दिस आउट जब तक कि आपके पास एक सिर्कम्फ्रेंस जितना आटे का लोई रेडी नहीं हो जाता अब लेते हैं अब अपना धक्कन और धक्कन के चारो तरफ इसे अच्छे से लगा लेते हैं यह काम बहुत जल्दी जल्दी होना होता है इसलिए सारी तयारी पहले से ही करके रख लेना बहुत जरूरी है यानि आटा भी पहले से गुंदा होना चाहिए फ्राइड अनियन भी पहले से रेडी होना चाहिए अब इसे आप हर तरफ से इस तरह से दबाते चाहिए ताकि यह अच्छे से सील हो जाए. इसे अच्छे से आप जरूर कवर कर दीजेगा. हम क्या कर रहे हैं? डम स्टाइल अफ को किंग. यह दम की बिर्यानी पक रही है. तो डम आना इसमें बहुत जरूरी है. और दम का क्या मतलब होता है? दम का मतलब होता है सांस. तो जब तक आप इसे अच्छे से सील नहीं करेंगे, इसमें सांस आई की नहीं आई, यह हमें कैसे पता चलेगा? ठीक है? तो once this is done, अब इसे गैस पे लाते हैं. और पहले 5 मिनट तो हम इसको medium high heat पे रखेंगे. और उसके बाद इसकी heat immediately reduce कर देंगे. और सबसे low heat पे हम इसे कुखोने देंगे तकरीबन आधा घंटा के लिए. ताकि जितने flavors हैं, वो अंदर ही अंदर गूमते रहें. और हमारी बिर्यानी में, rice में, पनीर में आजाए एक बड़ियासा flavor. तो जब तक हमारी बिर्यानी जो है, वो दम पर आती है ना, तब तक हम एक राइते के तायारी कर लेते हैं. अब बिर्यानी का मज़ा तो राइते के साथ ही आएगा ना. और वो राइता जानते किसका होगा? वो राइता होगा garlic का, जिसे हम कहते हैं बुरानी राइता. इसके लिए बस 4-5 cloves of garlic को में पहले अच्छे से कूट लूँगी थोड़े से पानी के साथ. अब हमारी जो पनीर बिर्यानी पक रही है ना, वो पक रही है, डम स्टाइल में. अब यह डम स्टाइल अफ कुकिंग क्या होता है? बेसिकली, flavors को seal कर दिया जाता है किसी भी pot में and you wait कि जब तक वो सारे के सारे जो flavors हैं आपस में अच्छे से मिल नहीं जाते हैं और जो उसमें थोड़ा सा जो moisture होता है ना, वो इतने steam में नहीं convert हो जाता कि वो seal तोड़के कहीं से बाहर निकलने लग जाए. तो जब वो seal तोड़के कहीं से बाहर निकलने लग जाएगा ना, हमें पता चल जाएगा कि हमारी dish में दम आ चुका है और अब हम इसको खोलने के लिए तयार हैं. तो इसलिए ये जो दम cooking होता है ना, दम technique of cooking जो है, इसको master करना थोड़ा सा difficult हो जाता है. कहीं ऐसा ना हो कि पता चला, आपके बिर्यानी में दम तो आ गया, लेकिन कहीं से seal शायर तूटी हुई थी, पूरी सांस बहार निकल गई और नीचे से आपके बिर्यानी लग गई या जल गई. तब क्या करेंगे आप? सच बताईए, अगर बिर्यानी नीचे से लग जाएगी, तो क्या किया जाएगा? हमेशा की तरह? इसका नुसका भी है ना मेरे पास? तो बस करना ये है कि गलती से भी अगर आपका पुलाव या बिर्यानी या चावल नीचे लग जाता है ना, आप खोलते हैं उसको जले की महक आती है, तो इमेजेटली इसे क्लोज कर दीजिए. अब एक प्याज लीजिए छिलके के साथ, उसे चार फ्रांक में कट कीजिए, अपने बिर्यानी पुलाव या चावल में नीचे दबा दीजिए और इमेजेटली कवर करके रख दीजिए किसी भारी बर्दन के साथ. दस मिनट बाद, जब आप धकन खोलेंगे ना, तो चावल में से जरे की महक बिल्कुल जा चुकी होगी, और जानते हैं, वो जो प्याज है, वो सारी की सारी महक को अब्जोब कर लेता है, तो अच्छा वाला चावल, बिर्यानी पुलाव निकालिए, उसे इंजोई नीचे जो लगा हुआ है, जला हुआ है, उसको तो अफकोस हमें डिस्कार्ड ही करना पड़ेगा, है ना, तो देखा, बातों-बातों में आपको एक और मैंने नुसका भी बता दिया, अब हम क्या करने जा रहे हैं, रायता बनाने जा रहे हैं, तो एक बोल में मैं ले ले यहां पर आधा कब दही, अब इसमें एड करेंगे यह क्रश्ट गार्लिक, थोड़ इसे पानी के साथ इसे निकाल लूगी मैं, अब एड करेंगे सौल्ट और रेड चिली पावडर और इसे चिल करने के लिए हम फ्रिज में रख देंगे, अब रायता ड़न और आप नोट के लिए हम और पकने देंगे, and once you see कि यह स्टीम जो है वो थोड़ा कम पढ़ने लग गई है, तो ग्यास को कर दीजेगा बंद और बिर्यानी को आप 10 मिनिट के लिए ऐसे ही पहले रिस्ट करने देंगे, पान का ढखकन नहीं खोलेंगे, नोट कर लीजे, बहुत पाँच मिनिट हो चुके हैं, अब बॉल को खोल के देखते हैं, बिर्यानी रेडी हुई की नहीं हुई, जजमेंट टाइम, इसके लिए सील को पहले आप साइट से कट कर लीजे, now let's reveal the बिर्यानी, क्या लाजवाब खोश्बू है, और आप नोटस करेंगे कि चावल का एक एक दाना जो है, वो कैसे खिला खिला बना है इसमें, तो मैं तो इसे दस मिनट का समय और देने जा रही हूँ, आप इसे घर में जरूर ट्राइ कीजेगा, और मुझे जरूर बताइएगा, कि इस बार आपकी विर्यानी किसी भी रेस्टराउन से बेटर बनी की नहीं?